Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की प्रिपरेशन JIPMAT से रिलेटेड हो चुकी है और JIPMAT जैसी हो जाए तुरंत इंदौर की प्रिपरेशन में लग जाना, ठीक है। लेकिन आज मैं कुछ खास चीज़ें बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझ लेना। मेरे ख्याल से मैंने इतना ऑब्जर्व किया पिछले कुछ सालों में, कोई इतना ऑब्जर्व ही नहीं करता, इवन आपको हो सकता है कि आपको ना बताई जाए ये चीज़ें। तो मेरे कुछ मानने हैं, वो आप ध्यान से समझ लेना और कल के पेपर में अप्लाई ये ज़रूर करना, ठीक है। लाइक मैंने जो कुछ ऑब्जर्व किया पहले वो बता देता हूँ कि देखो, JIPMAT में भयंकर एरर आ रही पिछले दोनों साल से, बहुत ज़्यादा एरर आ रही हर क्वेश्चन में। लेकिन अगर लास्ट ईयर भी टॉपर के मार्क्स देखें तो 380 प्लस थे आउट ऑफ 400, लेकिन गलतियाँ इतनी ज़्यादा थी कि आपके 380 प्लस आ ही नहीं सकते थे, है ना। 380 प्लस तभी आए होंगे जब उन्होंने गलत क्वेश्चंस के भी फुल फुल मार्क्स दिए होंगे, ठीक है। दूसरी चीज़, और अगर सिर्फ हम क्वांट की ही बात करें तो लास्ट ईयर अगर रांची के कट ऑफ की बात करें तो I think quant का कट ऑफ थर्टीज़ में था, है ना। तो अगर इतने क्वेश्चन क्वांट में ही गलत थे, है ना, तो बच्चा सिर्फ दो तीन क्वेश्चन ही सॉल्व करता और गलत के पूरे पूरे मार्क्स मिल रहे थे। क्वांट के कट ऑफ तो सभी के निकल जाने चाहिए थे, है ना। तो मेरा पर्सनल मानना है कि कुछ क्वेश्चंस को इन्होंने रिजेक्ट किया ही नहीं होगा, है ना, जिनमें हल्की फुल्की एरर होगी कि आप अपना कॉमन सेंस लगा के आंसर लगा सकते थे। तो इस तरीके की आज मैं कुछ तरीके बताऊंगा कि आपको कहीं कुछ गड़बड़ लगे तो आपको क्या करना है, ठीक है। तो ध्यान से ये चीज़ सुन लेना, ठीक है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इतने अच्छे अच्छे वीडियोस बना रहा हूँ, ठीक है। फर्जी चैनल्स में लाखों सब्सक्राइबर हो जाते हैं। इधर देखो, ये हमारे कुछ अचीवमेंट देख लो, इतने कम बच्चों में भी देखो क्या शानदार रिजल्ट आते हैं, है ना। स्क्रीनशॉट लेके आराम से देखते रहना, इतने खतरनाक खतरनाक रिजल्ट आते हैं, ठीक है। वो इसीलिए आते हैं क्योंकि हम बहुत सिलेक्टिव बच्चे ही लेते हैं, ठीक। तो हमारी CAT I P MAT dot com पे जाके देख लेना आप। अब काम की बात, जो आप जिसका इंतज़ार कर रहे थे, नहीं देखो ध्यान से समझना। देखो CMAT का, ओ सॉरी, CMAT JIPMAT एक ही लेवल के पेपर होते हैं, दोनों में गलतियां होती हैं, दोनों एनटीए कराता है। वो बेचारे इस बार CMAT और JIPMAT दोनों में एक चीज़ हुई जो मुझे काफ़ी बेकार लगी, कई बच्चों को सेंटर ही उनकी सिटी से बाहर दे दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलो देखो, मान के चल रहे हैं आपकी तैयारी हो गई है, और CMAT का लेवल जो होता है ना, बहुत ही बेसिक लेवल होता है, बहुत ज़्यादा बेसिक लेवल होता है, ठीक। तो बेसिक लेवल प्लस कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन ध्यान रखना, कुछ क्वेश्चन मीडियम लेवल के आएंगे। जैसे अगर क्वांट की बात करूं तो आउट ऑफ 33 क्वेश्चंस, आप मान के चलो 3 टू 4 क्वेश्चन ही ऐसे रहेंगे जो मीडियम लेवल के रहेंगे, बाकी सारे इजी रहेंगे, है ना। रीजनिंग डीआई की बात करें तो पूरा का पूरा इजी रहेगा, वर्बल भी इनका काफ़ी आसान ही रहता है। अब देखो कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज़, पहली चीज़ तो ये ध्यान रखो, अब नया कुछ मत पढ़ना, है ना। कुछ भी यूट्यूब पे ऐसे वीडियो ना देखो जिसमें आपको पढ़ाया जा रहा हो, कोई सेंस नहीं है। अगर पिछले दो तीन महीने या एक साल में जो नहीं किया वो आप लेस देन ट्वेंटी फोर आवर्स में क्या ही कर लोगे, ठीक। तो पहली, और लोग है ना व्यूज़ बढ़ाने के लिए फालतू के वीडियोस की ये इंपॉर्टेंट वो इंपॉर्टेंट फालतू की चीज़ें, और इम्पोर्टेंट भी था तो पंद्रह बीस दिन पहले कर लेना था, है ना, चार घंटे पहले आप क्या ही इंपॉर्टेंट करोगे। तो पहली चीज़ ऐसे पूरे वीडियोस इग्नोर करो। सोशल मीडिया पे जो उटपटांग क्वेश्चंस की पोस्ट डालते रहते हैं, इस समय देखने का कोई सेंस नहीं है। देखो इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ, मैंने कभी भी किसी टॉपर बच्चे को, ध्यान से एक बात मेरी सुनना, कट ऑफ निकालना अलग बात होती है, टॉप करना अलग बात होती है। तो टॉपर बच्चे को मैंने ये सब हरकतें करते तो नहीं देखा, तो आप भी मत करना, फ़ायदे में ही रहोगे। ये मिसयूज़ होते हैं सोशल मीडिया के, ठीक। दो चीज़ समझ में आ गई है ना, दो पॉइंट मैंने बता दिए। थर्ड पॉइंट जो आपके काम का है, वैसे काम के तो सभी हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, JIPMAT में बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकता है गलत आ जाएं, या ध्यान से एक एक वर्ड बहुत ध्यान से सुनना, या तो क्वेश्चंस गलत आ सकते हैं, चाहे वो क्वांट हो, एलआर हो या वर्बल हो, या ऑप्शंस गलत आ सकते हैं, या ऑप्शंस गलत के साथ ही साथ यानी गलत या तो होते हैं या कुछ मिसप्रिंट हो जाता है। अब मुझे लगता है थोड़ा बहुत अगर मिसप्रिंट होता है तो इसको ये लोग है ना इग्नोर कर देते होंगे ये वाली गलती को, तभी बच्चों के इतने ज़्यादा ज़्यादा नंबर आ रहे थे। तो देखो क्वेश्चन गलत आ जाएगा तब तो देखो आप उसको सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, तो आप उसको छोड़ ही दोगे, ठीक है। अच्छा आगे एक चीज़ और बताऊंगा या अभी बता देता हूँ, ध्यान रखना। कोई भी क्वेश्चन में अगर आपको करते समय ऐसा लग रहा हो कि यार ये गलत है, तुरंत छोड़ के आगे बढ़ जाना, उस क्वेश्चन को आप मार्क कर देना, है ना, फिर लास्ट में आके उसको अटेम्प्ट कर लेना भले ही, लेकिन तुरंत उसमें दिमाग ख़राब करने का ज़रूरत नहीं। और दूसरा, अपने ऊपर डाउट मत करना कि यार मेरी तैयारी अच्छी नहीं थी, मेरे से ही नहीं बन रहा, मेरे ये नहीं होगा, मेरे से वो नहीं होगा, मेरा तो अब JIPMAT ही नहीं निकल सकता, ऐसी फालतू की बातें मत सोचना, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना, है ना। एक दो बार ट्राई करके देखना, अगर सही में कुछ गड़बड़ लग रही हो तो भले ही फिर उनकी गलती हो या आपकी गलती, उस समय तो उसको छोड़ के आगे बढ़ो, इसी में समझदारी है, ठीक है। हाँ, बाद में जब पूरा पेपर हो जाओ, JIPMAT देखो हो ही जाएगा, आराम से हो जाएगा, बहुत जल्दी हो जाएगा, तो दोबारा इन क्वेश्चन को आके कर लो। दूसरा, अगर ऑप्शन मैच ना करें या किसी ऑप्शन में मिसप्रिंट हो जाए, इस केस में क्या करें? देखो इसमें क्या करना, बाद में जब वो आंसर की रिलीज कर, खैर उसको मानेंगे कि नहीं मानेंगे ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ा इशू है, लेकिन आप क्या करना, सही आंसर मिल गया तब तो कोई बात ही नहीं है, है ना। और अगर क्वेश्चन रिजेक्ट करेंगे तो सभी को पूरे मार्क्स देंगे या सभी के पूरे काट लेंगे, ये भी है। लेकिन एक तरीका और जो आप कर सकते हो, है ना, वो है आप बेस्ट पॉसिबल आंसर पे मार्क करके आ जाओ।
Best possible answer that could they consider, है ना। तो you should mark that answer that could be the possible answer, ठीक है। क्योंकि लास्ट ईयर के JIPMAT में भी मैंने देखा था बहुत सारे ऑप्शन ऐसे थे जिसमें हल्का फुल्का प्रिंटिंग मिस्टेक था, तो हो सकता है कि वो आपसे मैं सोच रहे हो कि बच्चा इतना तो सोच ही लेगा, तो बेस्ट पॉसिबल आंसर को मार्क कर देना। देखो ध्यान से समझना, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, या तो वो क्वेश्चन रिजेक्ट करेंगे, क्वेश्चन रिजेक्ट करेंगे तभी सबको पूरे नंबर देंगे, या रिजेक्ट ही कर दिया तो भी सबको ज़ीरो मिलेंगे, सबको फोर मिलेंगे, ठीक है। तो अगर जिन्होंने उसको मार्क किया होगा उनको भी या तो पूरे मिल जाएंगे या उनको भी ज़ीरो मिलेंगे। लेकिन अगर उन्होंने क्वेश्चन रिजेक्ट नहीं किया तो फिर वो क्या करने वाले हैं, वो यही करेंगे ना कि जो उन्होंने आंसर सोचा होगा वही आंसर फाइनल उसको ही डिसाइड कर देंगे। और उन्होंने क्या आंसर सोचा होगा, उन्होंने तो बेस्ट पॉसिबल ही आंसर यानी सही आंसर सोचा होगा ना, वो तो प्रिंटिंग मिस्टेक में इधर गलत आ गया, ठीक। तो बेस्ट पॉसिबल आंसर पे आप मार्क कर देना, तो देखना यहाँ से आपका कट ऑफ निकल जाएगा या अच्छी रैंक भी मार दोगे। तो ये कुछ बातें थी जो मुझे आपको समझानी थी, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। तो उम्मीद है मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक सुन रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो, ठीक है। लाख सब्सक्राइबर पहुंचाओ यार इसको भी, ठीक। Thanks for watching this video.